एक चीज़ और दोस्त बता दे रहा हूँ, जो ओंटारियो प्रोविंस में रह रहे हैं, ये वीडियो उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अभी हमारी कंपनी में रिक्वायरमेंट है, मैं पूरी कोशिश करूँगा उनको जॉब दिलाने के लिए। ओंटारियो प्रोविंस की बातें बता रहा हूँ, इंडिया में भी नहीं, क्योंकि अभी कंपनी जो है, जो कंपनी Canada में अभी लोग जो लोग रह रहा है उनके लिए रिक्वायरमेंट है और आठ से दस लोग हमारी कंपनी में अभी फ़िलहाल काम कर रहे हैं। बताने की कोशिश करूँगा कि Canada में लेबर जॉब की सैलरी क्या है, कितने लोग पैसे बचा लेते हैं। तो आपको मालूम होगा कि Canada में फ़िक्स सैलरी नहीं होता है जी, फिक्स सैलरी नहीं होता है। लेबर जॉब में तो स्पेशली नहीं होता है, उसमें घंटे का हिसाब होता है। हमारी कंपनी में अठारह डॉलर, उन्नीस डॉलर, बीस डॉलर, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, चौबीस डॉलर तक लेबर में है। अब वो कौन सी कैटेगरी है, मशीन में मशीन ऑपरेटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, वेल्डर हो, फिटर हो, ये ये कैटेगरी के हिसाब से है। यानी मिनिमम सैलरी साढ़े अठारह डॉलर है, उन्नीस डॉलर है। थोड़ी एक्सपीरियंस है तो बीस डॉलर है। तो ये एक है। दूसरा चीज़ है दोस्त कि आपको Canada में जॉब करना है तो यहाँ की बातें बता रहा हूँ। अगर आप Canada में विजिटर वीज़ा में आए हो, ओपन वर्क वीज़ा में आए हो या जैसे भी आए हो, कोई आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस और काम नहीं देखता है। लेबर में हो, जाओ भाई काम करो, थोड़ा बहुत इंटरव्यू लिया हो गया। यहाँ इंटरव्यू में कोई फेल ही नहीं होता है, कोई फेल नहीं होता है जी इंटरव्यू में। यहाँ मैंने चीज़ देखा, चूँकि जो इंडियन जो हमारी कंपनी में जो लगा है ना, और पॉइंट पे आते हैं तो किसी का भला हो जाए, जो अभी Canada में रह रहे हैं, Canada में ओंटारियो प्रोविंस में जो रह रहे हैं उनकी भला हो जाएगा। तो अच्छी खासी सैलरी है कंपनी की, पैसे बचा के लेबर क्लास में भी यार डेढ़ दो लाख ढाई लाख रुपये लोग बचा लेते हैं। अच्छे खासे पैसे कमाते हैं, लेकिन टैक्सेस कटता है, रूम रेंट का भी कटता है। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है अभी कोशिश कर रहा है, जो बैचलर टाइप पे हैं, जिनके पास फैमिली नहीं है, वो शेयर में रहते हैं, तो शेयर रूम में रहने पे थोड़े खर्चा कम होता है, क्योंकि आप दो रूम, दो आदमी तीन आदमी हो तो उस हिसाब से पैसे थोड़ा कम लगता है। क्योंकि यहाँ पे रूम रेंट भी बहुत महंगा है, ग्रोसरी का ज़्यादा महंगा नहीं है, दो से ढाई डॉलर, दो दो सौ, यहाँ दो सौ से ढाई सौ डॉलर में आप महीने का आराम से वीआईपी खाना खा सकते हो। और सब चीज़ें मैं बता दूँ, अराउंड आपको एक फ़िगर बता दे रहा हूँ कि लोग कितनी सैलरी बचा लेते हैं। Canada में डेढ़ से दो लाख ढाई लाख भी लोग बचा लेते हैं एक लेबर क्लास में। दूसरी चीज़, काफ़ी लोगों का कमेंट्स था कि मेरे को जॉब नहीं मिल रहा है। भाई आप किस प्रोविंस में हो, वहाँ की क्या स्थिति है, अब मैं कैसे बता सकता हूँ। मैं यहाँ ओंटारियो प्रोविंस में हूँ, हमारी कंपनी में रिक्वायरमेंट रहता है, लगभग रहता है, क्योंकि हमारी कंपनी बहुत बड़ी एयर कंडीशनिंग कंपनी है। तो अब ये मत आप लोग पूछना कि कंपनी का नाम क्या है, कंपनी का ईमेल आईडी क्या है। मैं कई वीडियो में बता के थक गया हूँ, ये चीज़ें मैं क्लोजली नहीं बताता हूँ चूँकि ये सीक्रेट है। बताने के बाद लोगों को मेल करना शुरू हो जाता है। और ऐसा क्या लगता है आपको दोस्त, दिल पे मत लेना कि आप मेल करोगे कंपनी आपको हायर कर लेगी, ऐसा नहीं होता है दोस्त।
कंपनी का क्या प्रोसेस होता है, लेबर जॉब में हो या किसी भी चीज़ में हो, तो उस प्रोसेस के हिसाब से कंपनी आपको हायर करेगी नहीं करेगी वो इसके ऊपर डिपेंड करता है। और लेकिन अब बार बार मेल करोगे, बार बार कंपनी के ऊपर डीएम करोगे तो भाई वो उसके दिमाग में भी वो होने लगेगा यार ये सब मिला कैसे, किसको मिला। क्योंकि कंपनी जो उनको विशेष जो रिक्वायरमेंट है उसी चीज़ को हायर करती है। ऐसा थोड़ी है कि किस कोई भी मेल किया और कंपनी हायर कर ली है। दिल पे मत लेना, सही बातें बता रहा हूँ। हम लोग भी ऑनलाइन से किए थे। चलिए एक्स्ट्रा ड्यूटी करके डेढ़ से दो लाख ढाई लाख तक बचा लेते हैं। अब डिपेंड करता है कि वो भाई साहब कितना खर्च करते हैं। ज़्यादा खर्च करते हैं तो थोड़ी पैसे कम बचेंगे, लेकिन ये रेशियो है, आप कैलकुलेट कर लेना Canada का डॉलर के हिसाब से। अट्ठारह डॉलर मिनिमम है, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, चौबीस डॉलर तक हमारी कंपनी में लेबर जॉब की है। थोड़ी आपके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है, थोड़ा आपके पास स्किल ज़्यादा है और आप किस कैटेगरी में हो उसके हिसाब से भी सैलरी आपको लगता है। तो ये Canada में लेबर जॉब की सैलरी है। आपको मेहनत करनी होगी यार, ख्याली पुलाव पकाने से कुछ नहीं होता है। दिल पे मत लो, मेहनत करो। अच्छा कोई प्लेसमेंट है, कोई अच्छा ऑफिस है तो वहाँ पता करो। मैं झूठी बातें नहीं बताऊँगा। बहुत लोगों का कमेंट्स था कि आप किस ऑफिस से आए हो। मैं ऑफिस से नहीं आया दोस्त, मैं ऑनलाइन से आया। ऑनलाइन पे आप मेल करो, इंडीड पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, इंडीड डॉट सी ए पे वेबसाइट पे जाओ, Canada की, Canada की वेबसाइट है इंडीड डॉट सी ए, वहाँ पे जॉब सर्च करो। लिंक्डइन पे अच्छे प्रोफाइल बनाओ। हमें तो लिंक्डइन से जॉब मिला, बीस बाईस पच्चीस लोग हम इंडियन हैं तो वहाँ हम लोग जॉब लिए। तो ये सब चीज़ कुछ प्रोसेस है, वो आपको खुद करनी होगी Canada में जॉब पाने के लिए, क्योंकि फ्रॉड के भी शिकार लोग होते हैं बहुत। तो ये सब चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी यार, और इजीली सब कुछ नहीं होता है मेरे दोस्त। दुबई सऊदी नहीं है कि प्लेसमेंट में गए, ऑफिस में गए और दस बीस पच्चीस दिन में वो जो है जॉब वॉब सब कर लिया, तो ऐसा नहीं होता है, इसमें टाइम लगता है और कुछ प्रोसेस, कुछ यहाँ पे हेलो, कुछ प्रोसेस, कुछ सिस्टम, तो ये सब चीज़ें होता है। तो आपको ये देखना है कि आप किस हिसाब से हो, किस कैटेगरी में हो, उसके हिसाब से जॉब सर्च कीजिए। और Canada में लेबर जॉब की बहुत डिमांड होती है, बहुत डिमांड। अब आपको यहाँ आना है तो किस हिसाब से आना है, मैंने ऑलरेडी उस पर वीडियो बनाया है, तो ये सब चीज़ें आपको एनालिसिस कर।